Hello friends, Jassi knitting channel पे आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम आपके लिए बहुत ही सुंदर सा दो ही सिलाई का design बताने वाले हैं। इस design को आपने जेंट्स कैप में डालना है, बेबी कैप में भी डालना है और लेडीज़ कैप में भी डाल सकते हैं और इसको sweater, cardigan, Jacket पे भी डाल सकते हैं। ये रेडीमेड लुक देने वाला design है, बहुत ही प्यारा है और बहुत ही आसान है और इसको बिगनर भी बना सकते हैं। तो हमने देखो क्या किया, हमने नाइन नंबर पे इसको बुनना है। सॉरी, ये देखिए नाइन नंबर पे बुनना है और हमने जो फंदे लेने हैं, हमने फंदे डाल लिए हैं। हमारी वूल थोड़ी पतली है, हमने डबल किया है। और इसके जो हमने फंदे लेने हैं वो पांच पांच फंदों के हिसाब से फंदे लेने हैं और तीन फंदे एक्स्ट्रा लेने हैं। तो उसी हिसाब से अपने प्रोजेक्ट में फंदे डाल लीजिए। जैसे ही फंदे डालिए तो आप ये बैक साइड है, एक सीधी सिलाई बना सकते हैं और राइट साइड में इसकी सीधी सिलाई हमें ये देखिए दिख रही है फंदे डालने के बाद। अब design को कैसे बनाना है उसको आपने ध्यान से देखना है। तो फ्रेंड्स, हमारी दो ही सिलाई में design बनेगा, एक सीधी में एक उल्टी में, बस। उसके बाद फिनिश है। उसी दो सिलाइयों को रिपीट करना है। लेकिन हमने बनाना कैसे है, हमने एक फंदा जैसे ही डायरेक्शन में हैगा है उसी में उतार लेना है, स्लिप करना है, थ्रेड करना है पीछे, है ना। पीछे ना भी कीजिए, अगर उल्टा है तो उल्टा स्लिप कर लिया है। आगे जो दो फंदे हमने बुनने हैं वो उल्टे ही बुनने हैं ऐसे, ठीक है। तो हमारे दो फंदे उल्टे आ गए, एक एज स्टिच आ गया। अब तीन फंदे और लेने, क्योंकि पांच फंदों का design है तो तीन फंदे और लेने। तीसरे फंदे में हमने क्या करना है, एक, दो और तीन, तीन फंदे सीधे, है ना। तो पांच फंदों में design बन गया। एक फंदा सीधा, दो उल्टे, तीन सीधे, फिर दो उल्टे। ये राइट साइड है फर्स्ट सिलाई। फिर तीन फंदे सीधे, दो और तीन, फिर दो फंदे उल्टे, दो फंदे सीधे। बस ऐसे ही हमने पूरी सिलाई बनानी है।
जी देखिए फ्रेंड, हम लास्ट में आ गए हैं तो दो फंदे उल्टे बुने हैं, फिर तीन फंदे हमने सीधे बुनने हैं, है ना। अब लास्ट में भी हमने तीन उल्टे बुनने हैं जो हमारे एक्स्ट्रा होंगे, जैसे तीन हमने फ्रंट में बुने हैं तो लास्ट में हमने तीन उल्टे बुनने हैं, तो एक फंदा हम अपने पास से ही बढ़ा लेंगे, क्योंकि जब भी हम कोई design डालते हैं अगर फंदा कम हो तो बढ़ा लो, एक अगर ज़्यादा हो तो कम कर, और लास्ट वाला फंदा हम सीधा बुनेंगे, दो उल्टे एक फंदा सीधा, चेन अच्छी आएगी। अब क्या है, अब आते हैं बैक साइड में। बैक साइड में हमने कैसे बुनना है इसको ध्यान रखना है। एक फंदा तो हम बुनेंगे बुनेंगे उल्टा, जो स्लिप करना है, सीधा बुना था, और थ्रेड करेंगे पीछे और दो फंदे बुनेंगे सीधे, सिंपल सीधे बुन लिए। अब जो ये तीन फंदे हैं इनको कैसे बुनना है, थ्रेड करेंगे, हाँ इसको कैसे बुनना है, जो ये फर्स्ट फंदा है ना, इसको अपनी तरफ से थ्रेड करके उल्टा फंदा दिख रहा है, लेकिन इसको ऐसे नहीं बुनना, इसको पीछे से लाकर ऐसे बुनना है, ऐसे उल्टा उल्टा बुन लिया। अब ये जो फंदा उल्टा है इसको बुनना है सीधा, ये तीन में से है। फिर थ्रेड करेंगे अपनी तरफ, इसको उल्टा बुनना है लेकिन पीछे से ऐसे, उल्टे को सीधा ऐसे नहीं बुनना, पीछे को ऐसे उल्टा बुन लिया। थ्रेड करेंगे पीछे, अब दो फंदे सीधे हैं तो सीधे ही बुन लेंगे। ये दो फंदे सीधे ही बुनने हैं क्योंकि बैक साइड है, सेकंड सिलाई है। थ्रेड करेंगे अपनी तरफ, ये जो हमने इधर से तीन फंदे सीधे बुने थे, इधर आके हमने इसको ऐसे उल्टा बुनना है, थ्रेड पीछे करना है, इसको सीधा बुनना है, बीच वाले को सिंपल सीधा, थ्रेड अपनी तरफ, इस उल्टे को पीछे से बुनना है। तो तीन फंदों में ये design ऐसे बनेगा। एक बार फिर देखिए, दो फंदे आएंगे सीधे जो दिख रहे हैं हमें सीधे, दो सीधे दो सीधे, तीन जो बीच के उल्टे हैं उसको कैसे बुनना है, थ्रेड अपनी तरफ, इस उल्टे फंदे को पीछे से ऐसे बुनना है, बुन लिया, इसको सीधा बुनना है, फिर इस फंदे को पीछे से उल्टा बुनना है ऐसे, उसके बाद दो सीधे, तो पूरी सिलाई हम ऐसे ही बुनेंगे और इसको सीधा।
ऐसे पूरी सिलाई बैक साइड से ऐसे बुना। ये देखिए लास्ट में है, इन तीन फंदों को हमने एक सीधा एक उल्टा बुना है, लेकिन पीछे से। अब लास्ट में हमारे ये फंदे हैं तो हम दो सीधे बुनेंगे, है ना, क्योंकि बैक साइड है, और एक उल्टा बुनेंगे रूल के हिसाब से, फंदों के हिसाब से। अब आते हैं सीधी सिलाई में, क्योंकि दो सिलाई में design बन गया है। अभी design दिख नहीं रहा, बाद में दिखेगा जब और बन जाएगा। तो फिर इन्हीं दो सिलाई को रिपीट करना है, इसको सीधा उतारना है, दो फंदे हमने उल्टे बुनने हैं। ये बहुत सिंपल है, फर्स्ट सिलाई की तरह ही बुनना है और राइट साइड है। फिर इसको सीधा ही बुनना है, दूसरे को भी सीधा जो उल्टा दिख रहा था, तीसरे को भी सीधा, ऐसे। फिर थ्रेड अपनी तरफ करेंगे, दो फंदे उल्टे बुनेंगे, थ्रेड पीछे, सिंपल तीन फंदे सीधे, कोई आगे पीछे नहीं, थ्रेड अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे। तो ऐसे हम पूरी सिलाई बना देंगे। देखिए लास्ट में ये तीन सीधे आ गए और लास्ट में दो उल्टे और एक सीधा। तो ये फिर फर्स्ट सिलाई हमारी कंप्लीट होगी। ठीक है, बैक साइड ऐसे दिखेगा। अब आते हैं राइट साइड में, design दिखना शुरू हो गया। अब हमने क्या करना है, हाँ ये राइट साइड थी ना, तो राइट साइड में design दिख रहा है। अब बैक साइड में आ गए, तो बैक साइड से design बनेगा। दिखते हैं हमारे तीन उल्टे दो सीधे, तीन उल्टे दो सीधे, लेकिन इन ती, दो तीन उल्टों को कैसे बनाना है। एक उल्टा स्लिप किया, दो सीधे बुने, ठीक है, थ्रेड अपनी तरफ। अब इन तीन फंदों को कैसे बुनना है, तभी तो ये design बन के आएगा हमारा बहुत सुंदर। इस उल्टे को हमने पीछे से ऐसे सिलाई डाल के बुनना है, उल्टा इसको बुनना है सीधा, इसको बुनना है पीछे से सिलाई डाल के उल्टा, ऐसे। बस ये ध्यान रखना है आपने। फिर दो फंदे सीधे दिख रहे हैं तो हर बार दो सीधे ही आएंगे। फिर उल्टे फंदे को पीछे से सिलाई डाल के थोड़ा फंदा लूज कर लीजिए और पीछे से फंदे में सिलाई डाल के इसको सीधा, थ्रेड अपनी तरफ, इसको उल्टा। उल्टा कैसे बुनना है, पीछे से सिलाई डाल के, फिर दो सीधे ऐसे। बड़ा सुंदर design बनेगा। देखिए उल्टी साइड है ना, तो राय ए, ए, ए उल्टा फंदा बुनेंगे ऐसा पीछे से, लास्ट में है सीधा, फिर उल्टा, फिर लास्ट में दो सीधे दिख रहे हैं ना हमें, दो सीधे और एक उल्टा। तो चेन भी बहुत प्यारी बनेगी और design भी बहुत ही सुंदर बनने। ये देखिए जो चेन भी बन रही है, अभी थोड़ा और बनाएंगे तो आपको पूरी प्रॉपर दिखेगी। तो ऐसे आपने दो दो सिलाई और मतलब दो दो सिलाई का ही design है, बनाते जाइए और बड़ा ही सुंदर और कैप में बहुत अच्छा लगता है। जो हम कैप बनाते हैं ना, उल्टी सिलाई, जो ये सीधी सिलाई है इसमें हमने बहुत ही आसान है, बस इन तीनों को सीधे ही बुनना है, कुछ नहीं करना, बस ऐसे सीधा बुनते जाइए। तीन फंदे सीधे, दो फंदे उल्टे, तीन फंदे सीधे। ये राइट साइड है, दो और तीन, फिर दो फंदे उल्टे और तीन फंदे सीधे, दो और तीन, ऐसे। ये देखिए लास्ट में तीन फंदे सीधे बुन लिए हैं, दो उल्टे तीन सीधे, ये राइट साइड ही है, और दो उल्टे एक सीधा, ये हर बार सीधा बुनेंगे तो इसकी चेन कुछ अलग से दिखेगी। अब आते हैं, ये राइट साइड है, बैक साइड में। बैक साइड में फिर वैसे ही बनाना है। हम क्यों बता रहे हैं कि थोड़ा आपको design दिख जाए। उल्टा फंदा बुनिए, दो सीधे बुनिए, एक बार ही बताएंगे। अब अब इसको उल्टा बुनना है ऐसे, और इसको सीधा बुनना है ऐसे, फिर इसको उल्टा बुनना है ऐसे। तो तीन फंदे हमारे ऐसे बुनेंगे। ये दो सीधे हैं तो दो सीधे बुन दीजिए, फिर इसको ऐसे बुनना है, थोड़ा सा लूज करके ना ऐसे, अगर नहीं आ रहा तो पूरा प्रॉपर, तो ऐसे उल्टा, इसको सीधा, इसको उल्टा, पीछे सिलाई डाल के ये ऐसे, फिर दो सीधे, बस ऐसे आपने design को बनाते जाना है। ये बैक साइड है, आप दोनों साइड भी यूज कर सकते हैं, रिवर्सेबल बन जाता है इधर से भी और ये देखिए इधर से भी। तो पहले हम ये लाइन बना लें, फिर ये देखिए फ्रेंड कितना सुंदर design बन रहा है। तो अगर कैप में डालेंगे तो बहुत ही प्यारा लगेगा। अभी थोड़ा सा और बना के आपको पूरा दिखाएंगे design.
ये देखिए फ्रेंड, हमने ये पूरा design बना लिया है। इधर भी चेन दिख रही है, दो उल्टे हैं, बीच में ये design है, इधर भी दो उल्टे हैं और ये चेन दिख रही है, है ना। और design बनकर बहुत सुंदर लग रहा है। अगर आपने यही design बनाना है तो हमारे साथ इस वीडियो को जरूर देखिए और design को बना डालिए, क्योंकि ये कैप में बहुत अच्छा लगता है। बिल्कुल रेडीमेड कैप में आता है ये design. हमने रेडीमेड कैप से ही ये इसको उतारा है, तो कोशिश की थी हमने कि ये design बन जाए। और देखिए देखिए इसलिए हम कहते हैं कि इसको आप कैप में डालिए, sweater में डालिए, तो रिवर्सेबल है, क्योंकि कैप कई बार उल्टी पड़ी है, सीधी पड़ी है, तो उसमें हमें कोई वो नहीं, जो दिल करे वही पहनिए, सीधी साइड या उल्टी साइड। फंदे हमने सिंपल डालने हैं ना, ताकि पता ना चले कि आगे पीछे जहां भी उल्टी लाइन दिखती है, जहां भी, जब हमने आपको स्टार्टिंग में बताया उसी तरीके से आप रख सकते हैं। और इसको एज आप बॉर्डर भी बना सकते हैं, ओनली बॉर्डर, और ऊपर आप इसको design बॉर्डर बना के कोई भी design डालिए, है ना। तो ऐसा नहीं है कि आप कोई design भी नहीं डाल सकते, तो इसी को आप बनाइए और बहुत अच्छा बनेगा। तो हमें उम्मीद है कि आपको पसंद आ गया है। अगर पसंद आ गया है तो आप Jassi Knitting को प्यार दीजिए, उसको लाइक भी कीजिए और सब्सक्राइब भी कीजिए। प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर करें ताकि हम और अच्छे अच्छे design आपको दिखा सकें। तो मिलते हैं किसी अच्छे design के साथ, तब तक टेक केयर, बाय बाय।